Hello everyone, welcome to Mind Boosting Classes. इस वीडियो में हम class 7 history chapter 4 the mughal empire के नोट्स देखने वाले हैं। इससे पहले question answers ऑलरेडी इस चैप्टर के हम लोग देख ही चुके हैं। इस चैप्टर को एक्सप्लेन भी मैं कर चुकी हूँ। दोनों की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप जाकर के ज़रूर देखिएगा। अब आज की जो वीडियो है उसमें हम नोट्स देखने वाले हैं। शुरू करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ do subscribe और बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो काफ़ी पावरफुल एम्पायर है मुगल्स का। इन्होंने सिक्सटीन सेंचुरी के बीच में लगभग अपने आगरा और दिल्ली से इन्होंने अपने किंगडम को एक्सपेंड करना शुरू किया था और सेवनटीन सेंचुरी तक इन्होंने नियरली पूरा का पूरा सब कॉन्टिनेंट जो है उसे कंट्रोल में अपने ले लिया था। इनकी जो लीगेसी थी वो इनकम्पेरेबल है, कोई कंपेयर नहीं कर, करा जा सकता उससे। अब मुगल्स एग्जैक्टली थे कौन? तो मुगल्स डिसेंडेंट्स थे of two great lineages of rulers. From their, from their mother sides they were descendants of Genghis Khan and from the father side they were descendants of Timur. तो देखिए, मुगल्स जो हैं वंशज हैं दो बड़े बड़े ग्रेट रूलर्स के। तो देखिए मदर की साइड से देखें तो वो गेंगिस खान के वंशज हैं और अगर फादर की साइड से देखें तो वो तिमुर के डिसेंडेंट्स हैं, वंशज हैं। ठीक है। अब मुगल मिलिट्री कैंपेन्स के बारे में जानेंगे। जो बाबर थे ये सबसे पहले मुगल एम्पायर थे जिन्होंने दिल्ली को कैप्चर किया था 1526 में इब्राहिम लोदी को डिफीट करके, और किस बैटल में? बैटल ऑफ पानीपत में। ठीक है। हुमायूं ने कैप्चर किया दिल्ली को 1555 में। अकबर ने कैप्चर किया चित्तौड़ को 1568 में, रणथंभौर को 1569 में, गुजरात, बिहार, बंगाल, कश्मीर, बिरार, खानदेश एसेट्रा, और ये 1585 से 1605 के बीच में सबको कैप्चर किया था। जहांगीर ने कैंपेन ली थी अगेंस्ट सिख एंड अहोम्स। ठीक है। और शाहजहां ने अहमदनगर और बीजापुर को फिर कैप्चर किया और औरंगज़ेब ने काफ़ी लंबी बैटल लड़ी थी डेक्कन में। अब Mughal traditions of succession. Mughal did not believe in the rule of primogeniture where the eldest son inherited his father's estate. तो वो इस चीज़ पे बिलीव नहीं करते थे कि जो बड़ा बेटा है उन किसी भी फादर का वो फिर अपने फादर का पूरा कारोबार संभाल लेता है। They followed the custom of coparcenary inheritance और division of the inheritance amongst all the son. वो ऐसे ही कस्टम पे बिलीव करते थे कि हम अपनी ही, uh, जो भी हमारा पास है उसको हर सन में बराबर बराबर बांटेंगे, ऐसा नहीं कि एल्डर सन को ही सारा मिल जाएगा। अब मुगल के रिलेशन दूसरे रूलर्स के साथ कैसे थे? तो Mughal rulers campaign constantly against rulers who refuse to accept their authority. तो मुगल रूलर्स ना कैंपेन मतलब उनके उन रूलर के अगेंस्ट रहते थे जो उनकी अथॉरिटी को एक्सेप्ट नहीं करते थे। But as the Mughals become powerful many other rulers also join them टेरेली। लेकिन जैसे जैसे मुगल्स पावरफुल बनते गए, सारे रूलर्स खुद ही उनके पास आकर के उनके पास ज्वाइन होगा, क्योंकि वो पावरफुल बन रहे थे। और जब कोई पावरफुल बनता है तो उसके पास बहुत सारे लोग आ जाते थे, तो दूसरे रूलर्स ने फिर उन्हें ज्वाइन करना शुरू कर दिया। The Rajput serve the Mughals voluntarily, और राजपूत ने भी, राजपूत जो थे उन्होंने भी मुगल्स को सर्व किया था। Mughal gave mansab and jagir which helped them to expand their territories. Mughals जो थे मानसाब और जागीर देते थे जिनकी उन, जिससे उनकी टेरिटरीज एक्सपेंड हो जाए। और मेन सोर्स ऑफ इनकम क्या था मुगल रूलर्स के पास, वो था टैक्स। टैक्स लगाते थे वो। जो जितने भी पीजेंट्स जो थे, जो किसान थे, जब वो अपना करते थे अपनी खेती वगैरह, एग्रीकल्चर वगैरह, तो फिर क्या होता था, मुगल रूलर्स उस पर भी टैक्स लगा देते थे, ठीक है। तो मुगल रूलर्स का जो टैक्स था वो मेन सोर्स ऑफ इनकम था, ठीक है। अब अकबर की पॉलिसीज के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। Akbar work are found in the book Akbarnama written by Abul Fazl. Abul Fazl ने अकबरनामा लिखी है जिसमें अब अकबर के बारे में ही सब बताया कि अकबर के, अकबर ने क्या क्या काम किए थे। अकबर ने अपने किंगडम को प्रोविंसेस में बांटा था। प्रोविंसेस मतलब छोटे-छोटे एरियाज में बांटा था, जिसको हम सूबास कहते थे, और उस हर एरिया का सूबेदार होता था जो उसे गवर्न करता था। अकबर के जो नोबल्स थे commanded large armies and had access to large amounts of revenue. Akbar के जितने भी नोबल्स उसने रख रखे थे, नोबल्स को आप कह सकते हो कि जितने भी ऑफिसर्स उसने रख रखे थे जो दरबार में होते हैं, तो उन्होंने बड़ी-बड़ी आर्मीज़ को कमांड किया था और काफ़ी लार्ज अमाउंट्स ऑफ रेवेन्यू कमाया था। While Akbar was at Fatehpur Sikri, he started discussion on religion with the Ulemas, Brahmans, Jesuit priests, uh, priest who were Roman Catholics and Zoroastrians. तो देखिए जब अकबर फतेहपुर सिकरी में थे तो उन्होंने डिस्कशन शुरू की थी रिलीजन से रिलेटेड, ठीक है। तो उन्हें काफ़ी इंटरेस्ट था इसमें। तो ब्राह्मण्स हो गए, जीसस क्राइस्ट्स हो गए, जो रोमन कैथोलिक्स हुआ करते थे और जोरोएस्ट्रियंस हुआ करते थे, उलमाज हो गए, उनसे उन्होंने डिस्कशन शुरू करी रिलीजन टॉपिक पे, ठीक है। अकबर ने फतेहपुर सिकरी में जब वो थे, the discussion took place in the Ibadat Khana, और ये डिस्कशन हुआ करती थी इबादत खाना में। फिर आगे Akbar realised that religious scholars emphasized rituals and dogmas were often by gods. It led Akbar to the idea of Sulh Ukul और universal peace. Shah Jahan and Jahangir also followed this principle. तो जितने भी उन्हें पता चला कि जो रिलीजियस स्कॉलर्स हैं उनकी जितने भी रिचुअल्स वगैरह होती हैं तो ये सारी की सारी उन्हें अच्छी नहीं लगती थी। उसको उन्हें क्या है, उन्हें फिर क्या आइडिया आया, उन्हें सुल्ह इकुल का आइडिया आया जिसको यूनिवर्सल पीस भी कहा जाता है। यानी उन्हें ऐसा लगा कि हर किसी को शांति से एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना चाहिए। शाहजहाँ और जहांगीर ने भी इसी प्रिंसिपल को फॉलो किया। फिर Mughal empire in the seventeen century and after, जब सेवनटीन सेंचुरी और उसके बाद में मुगल एम्पायर का क्या हुआ था, कैसे रहा था मुगल एम्पायर, तो the administrative and military efficiency of the Mughal empire led to great economic and commercial prosperity. तो देखिए अब इन्होंने इकोनॉमिक और कमर्शियल काफ़ी इनके पास आ गए थे पैसे, क्योंकि जिस तरीके से ये करा करते थे ठीक है, Mughal empire and their mansabdar spend a great deal of their income on salary and good goods. तो अब धीरे धीरे इनके पैसे ख़त्म होने लगे क्योंकि मिलिट्री एफिशिएंसी और एडमिनिस्ट्रेटिव पे काफ़ी ज़्यादा खर्च करते थे। और जो मुगल एम्पायर और उनके जो मनसबदार थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अपनी इनकम जो है सैलरी और गुड्स पे ही स्पेंड कर दी थी। तो wealthier peasantry and artisanal groups, the merchants and bankers profited in this economical world, economic world. अब इसमें जितने भी किसान जो वेल्दियर हुआ करते थे, जो मर्चेंट्स थे और बैंकर्स थे, उनको प्रॉफिट मिला। Primary producers however lived in poverty, और जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स थे उन्हें गरीबी में ही रहना पड़ा। अब एटीन्थ सेंचुरी तक several provinces started declaring independence though they continue to regard Mughals as their masters. अब काफ़ी इंडिपेंडेंट स्टेट्स बनने लगे, ठीक है, और लोगों ने अपनी ही अलग इंडिपेंडेंट स्टेट्स बना लिए सभी प्रोविंसेस में, और उन्होंने मुग़ल को अपना मास्टर ही माना, लेकिन फिर भी एक तरीके से वो इंडिपेंडेंट हो ही चुके थे, मुग़ल से अलग ही लगभग हो चुके थे। तो एटीन्थ सेंचुरी तक आते आते मुगल एम्पायर बहुत ज़्यादा वीक हो गया था, ठीक है, एक तरीके से ख़त्म सा ही हो गया था। तो ये आपका पूरा यहाँ पर नोट्स कंप्लीट हो जाते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, थोड़ी इससे हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching, bye bye.